प्रे चल आज़ा तो अब जो है अब आपको velocity याद केसे रखनी है समझो दोनों ऐसे लिख दो v equals to this denominator में लिख दो m1 प्लस m2 दोनों के मैं trick बता रहा हूँ ध्यान से सुनो याद केसे रखना है important expression है बच्चे इसमें गड़बड़ करते हैं तो दोनों expression को हम लोग क्या मैं आपको समझा रहा हूँ ध्यान तो m1 प्लस m2 denominator में भी क्या है m1 प्लस m2 याद कैसे रखने का समझो यह format समझा आगया अब देखो याद रखने का m-m into u plus 2mu क्या लिखने का नीचे भी वही लिखने का क्या लिखने का m-m into u plus 2mu ये लिखने का समझाया clear हो गया अब क्या अब यहाँ पर 1 क्या है 2 क्या है वो लगाना है तो याद रखना 11 21 and 22 कैसे याद रखना क्या याद रखने कहा मैंने मैंने आपसे कहा क्या याद रखना 11 21 और 22 ये याद रखना क्या 11 देखो सबसे पहले वी 1 फिर उसके बाद दूसरे पर भी 1 उसके बाद next number क्या है next number है 2 उसके बाद क्या आएगा वन देखो वन वन टू वन वह यहां लगाओ टू टू हो गया बन गया भी बन समझे यह बहुत खतरमनाक सा फॉमुला इतना आसानी से याद हो सकता है समझे क्लेर हो गया अब जब वी टू लिखोगे न तो सब उलेट कर दे न उपर में सब उल्टा कर देना वन का टू बना दो टू का वन बना दो देखो यहां क्या लिखा सबीक्वापस सब्सक्राइब बहुत एजी हो बहुत बहुत तव भी नहीं मुझे भी टफ पढ़ता था याद नहीं होता था है तो कैसे करने का मैंने ट्रिक बना लिए उसकी क्या ट्रिक है यह नंबर याद रखना 11,21 और 22 क्या लिखो V लिखो equals to यह डैश और नीचे लिख दो M1 प्लस M2 फिर से नीचे लिखो V फिर बनाओ यह डैश अपॉन डैश मतलब अपॉन और नीचे लिख दो M1 प्लस M2 ठीक है ना क्लियर हो गया चौड़ हो गया उसके बाद numerator में क्या करना है numerator में लेखो M-M इंटु यू प्लस 2MU याद कर लो सब याद कर लो इसको M-M इंटु यू प्लस 2MU ठीक उसके बाद नंबर लगा दो उपर क्या बोला मैंने 1-1 2-1 2-2 तो 1-1 उसके बाद 2-1 उसके बाद 2-2 उसके बाद यहाँ पर सब उल्टा कर देना V1 है तो V2 कर दो M1-M तो M2 कर दो M1-M2 है तो M1 कर दो U1 ने तो U2 कर दो उसके बाद क्या करने का बोलो उसके बाद यह क्या होगा 1 और 1